हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल डियर Guruji. आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ में B.Ed Entrance EXAM के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों ने अपने क्लास को सपोर्ट नहीं किया, यानी क्लास को अपने शेयर नहीं किया है, तो क्लास को शेयर करके क्लास को अपने सपोर्ट करें। इसके अलावा आप हमारा जो मोबाइल एप्लीकेशन है डियर Guruji ऑफिशियल के नाम से, वो उसको प्ले स्टोर से जाके इंस्टॉल कर लीजिए। ठीक है, इसमें आपको डेली जो है practice set, video lecture, test series, सब कुछ आपको उसमें प्रोवाइड किया गया है। तो आशा करेंगे जो क्लास है इसको आप लोग पसंद करेंगे, शेयर करेंगे। आप अपने क्लास में लगभग लगभग आज 500 प्लस स्टूडेंट्स भी लेके आएंगे। चलिए तो शुरू करते हैं आज की क्लास को। फ्रेंड्स, देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आप सब लोग अपने क्लास को शेयर करें, सपोर्ट करें। ओके, चलिए तो आपका पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स की जापान की मुद्रा क्या है? What is the currency of Japan? Option हैं आपके dollar, shekel, pound, yen. Comment करें जापान की मुद्रा का नाम क्या है। Very easy question. तो जापान की मुद्रा है येन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जापान की मुद्रा क्या है? येन। इसके अलावा जापान क्या है, कहाँ पे स्थित है? तो जापान जो है एशिया महाद्वीप में स्थित एक देश है। ठीक है, ये जापान जो है एशिया महाद्वीप में स्थित एक देश है। अगर हम डॉलर की बात करें कि डॉलर किन किन देशों की मुद्रा है, तो जिम्बाब्वे, अमेरिका, मलेशिया, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, इन सब देशों की मुद्रा क्या है? डॉलर है। ओके, अब अगर अगर हम जो है अपने अगले ऑप्शन की बात कर लें, पाउंड, ठीक है, पाउंड, पाउंड किन देशों की मुद्रा है? तो सूडान, लेबनान, मिस्र, इन सब देशों की मुद्रा क्या है? तो ये पाउंड है। ओके, चलिए अभी जो न्यू शेकेल एक मुद्रा का नाम है, न्यू शेकेल, शेकेल ऑप्शन में है, ये न्यू शेकेल एक मुद्रा का नाम है जो कि इजराइल की मुद्रा है। आगे समझ में? चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि निम्न में कौन सुमेलित है? एक जनवरी आर्मी मेडिकल कोर स्थापना दिवस। चलिए इसमें आपको, आपको ये इसमें मिलान करना है। ठीक है, इसमें से आपको ये बताना है कि कौन सा सुमेलित है। एक जनवरी आर्मी मेडिकल दिवस सही है। नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं, ये भी हमारा सही है। बारह जनवरी को हम राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाते हैं, ये भी हमारा सही है। और पंद्रह जनवरी को हम थल सेना दिवस के रूप में मनाते हैं, ये भी हमारे सही है। यानी कि जिसमें हमारे ये जो सभी युग्म हमारे हैं, जितने भी पेयर्स हैं, ये सबके सब सही हैं। तो हमारी ए बी सी डी यही सीरीज़ बनी रहेगी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा इसमें सही होगा, ए बी सी और डी। अच्छा, प्रवासी दिवस क्यों मनाते हैं? देखिए नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को जो महात्मा गांधी थे ये दक्षिण अफ्रीका से जो है भारत आए हुए थे और इन्हीं की स्मृति में प्रवासी जो है दिवस मनाया जाता है। ओके, अब बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस पूछे कब किस लिए मनाते हैं, तो स्वामी विवेकानंद की जयंती के रूप में हम राष्ट्रीय युवा दिवस मनाते हैं। ओके, चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? Where is Bada Imambara located? Agra, Lucknow, Patna, Allahabad. Comment करें। देखिए बड़ा इमामबाड़ा जो है ये उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में स्थित है। लखनऊ क्या है? ये यूपी की कैपिटल है, ठीक है। योगी आदित्यनाथ यहाँ के जो है मुख्यमंत्री जो कि दोबारा निर्वाचित हुए हैं। ओके, इसके अलावा बड़ा जो इमामबाड़ा है इसका निर्माण कब हुआ था? सत्रह सौ चौरासी में, 1784 में आसफुद्दौला के जो है द्वारा इसका निर्माण कराया गया था। इसके अलावा ये लखनऊ जो है नवाबों का शहर के नाम से लखनऊ को जानते हैं। और लखनऊ में ही क्या क्या है तो वो कई सारे स्मारक लखनऊ में, जैसे कि जो है हमारा बड़ा इमामबाड़ा जो कि डिस्कस हम कर रहे हैं, ठीक है, रूमी दरवाज़ा, मोती महल, ठीक है, जामी मस्जिद, ठीक है, शहादत अली का मकबरा, ये सब लखनऊ की धरोहरें हैं। ओके, ऑप्शन नंबर सेकंड जिनका आंसर आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि नॉर्वेस्टर क्या है? What is nor'wester? Option हैं आपके दक्षिणी गोलार्ध की तीव्र हवाएं, नॉर्वे में बहने वाली जलधाराएं, ऑस्ट्रेलिया के तट पर निर्मित प्रवाल या स्थानीय वर्षायुक्त तूफान। बताएं कि नॉर्वेस्टर क्या है। देखिए जो नॉर्वेस्टर होता है यह स्थानीय वर्षायुक्त तूफान होता है। नॉर्वेस्टर क्या है? तो नॉर्वेस्टर ये स्थानीय वर्षायुक्त तूफान होता है जिसको नॉर्वेस्टर कहते हैं। ओके, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। इसके अलावा नॉर्वेस्टर जो है मुख्यतः भारत के उड़ीसा और बांग्लादेश में जो है आता है। ओके, और 15 APRIL से 15 मई के बीच का जो समय होता है इसको नॉर्वेस्टर काल बोलते हैं। आ रहा समझ में? तो ऑप्शन डी जिनका आंसर आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत में साहित्य के क्षेत्र में श्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार प्रदान किया जाता है? Who which one of the following award is given for the best performance in the field of literature in India? Option हैं आपके अर्जुन पुरस्कार, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार या द्रोणाचार्य पुरस्कार। बताएं। देखिए इसमें बात साहित्य की हुई है तो साहित्य के क्षेत्र में भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर जिनका भी ऑप्शन बी आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। इसके अलावा अर्जुन पुरस्कार का संबंध किससे है? तो खेल के क्षेत्र में अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है जो सर्वश्रेष्ठ कोच होता है या सर्वश्रेष्ठ गुरु जो होता है या जिसको हम खेल प्रशिक्षक बोलते हैं, इसको द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, हमारा लास्ट वाला बच रहा है शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार। तो शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार का संबंध जो है जीव विज्ञान, रसायन पर्यावरण, भौतिकी और चिकित्सा कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जिनमें शांत स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है। ओके, सो इस क्वेश्चन में जिनका भी आंसर ऑप्शन डी आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कोमोरोम द्वीपों का वह प्रकार है जो हिंद महासागर में उत्तरी मेडागास्कर और अफ्रीकी तट के बीच स्थित है? Which one of the following is a type of Comoros island which is located in the Indian Ocean between North Madagascar and African coast? Option हैं आपके ज्वालामुखी, हिमनदी अपरदित, वायुकृत निक्षेपित या वलित। गुड क्वेश्चन, कमेंट करें फटाफट से। देखिए जो कोमोरोम है, ठीक है, ये एक प्रकार का ज्वालामुखी द्वीप है। क्या ये एक ज्वालामुखी द्वीप है जो कि हिंद महासागर में उत्तरी मेडागास्कर और अफ्रीका के तट के बीच स्थित है। ओके, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। इसके अलावा एक आता है कोटोपैक्सी पुस्तक कहाँ स्थित है? कोटोपैक्सी इक्वाडोर में स्थित है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, चलिए फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। प्रश्न है कि एशियन विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? Where is the headquarter of Asian Development Bank? Option हैं आपके नई दिल्ली, टोक्यो, कोलंबो या मनीला। एशियन बैंक का मुख्यालय मनीला फिलीपींस में है। मनीला कहाँ पे? फिलीपींस में स्थित है, ठीक है। इसके अलावा एडीबी की जो स्थापना है, ठीक है, इसके, इसकी स्थापना कब हुई थी एडीबी की? तो याद रखेंगे उन्नीस सौ छियासठ में, ठीक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक की। अब अगर आपसे पूछ ले कि विश्व बैंक की स्थापना कब हुई, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए 27 दिसंबर 1945, याद रखेंगे 27 दिसंबर 1945 को वर्ल्ड बैंक यानी कि विश्व बैंक की स्थापना हुई थी, ठीक है। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पे है? तो वॉशिंगटन डीसी में है। ओके, आ रहा है समझ में? चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि दिलवाड़ा का जैन मंदिर निम्न में से कहाँ पर स्थित है? Where is the Jain temple of Dilwara situated? Shravanabelagola, Parshvanath पर्वत, इंदौर या माउंट आबू? दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ स्थित है बताएं। दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है, ठीक है, ये माउंट आबू, माउंट आबू स्थित है, पर स्थित है, ठीक है। और जो दिलवाड़ा का जैन मंदिर है ये पांच मंदिरों का एक समूह है। ओके, इसके अलावा श्रवण बेलगोला से संबंधित क्वेश्चन एक आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। देखिए यहाँ ये जो श्रवण बेलगोला है ये कर्नाटक राज्य में स्थित है और यह पे, यहाँ पे एक प्रसिद्ध जैन तीर्थ स्थल है। ओके, ऑप्शन नंबर ए जिनका आंसर आ रहा है, very good, sorry option number D जिनका आंसर आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न है कि यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट का स्थल फ्लशिंग मेडोज कोरोना पार्क कौन से नगर में स्थित है? In which city is the Flushing Meadows Corona Park the venue of US Open tennis tournament located? आपके ऑप्शन हैं Chicago, New York, Washington DC, Los Angeles. तो ये न्यूयॉर्क में स्थित है फ्रेंड्स। कहाँ पे है? तो ये न्यूयॉर्क में स्थित है। इसके अलावा जो ये यूएस ओपन प्रतिवर्ष अंतिम ग्रैंड स्लैम टेनिस प्रतियोगिता है, कौन? यूएस ओपन जो ये है, ओके, याद रखेंगे क्या है, तो ये एक प्रतियोगिता है, कौन? US open. इसके अलावा टेनिस की सर्वोच्च संस्था जो इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन है, ठीक है, और अगर आपसे पूछता है कि इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन आईटीएफ इसकी स्थापना कब हुई थी, तो 1913 में इसकी स्थापना हुई थी। ओके, तो इसमें जिनका आंसर ऑप्शन बी आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला क्वेश्चन है कि पैन कार्ड कुल कितने अक्षरों और संख्याओं से बना होता है? PAN card is made up of how many letters and numbers in total? तो दस, सॉरी बारह, दस, छः या नौ। फ्रेंड्स फटाफट से बताएं कि पैन कार्ड में कुल कितने अक्षर होते हैं। तो पैन कार्ड में कुल जो है दस अक्षर होते हैं। कुल ये कितने अक्षरों का बना होता है? तो पैन कार्ड कुल दस अक्षरों का बना होता है। इसके अलावा पैन कार्ड में जो पी एन होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है पैन का? परमानेंट अकाउंट नंबर। क्या होता है? परमानेंट अकाउंट नंबर पैन का फुल फॉर्म होता है, ठीक है। और इसको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो आयकर विभाग है ये इसको जारी करता है। ओके, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है आपका फ्रेंड्स कि कंप्यूटर विज्ञान में एक किलोबाइट का मान होता है। The value of one kilobyte in computer science is एक हज़ार बाइट, एक हज़ार चौबीस बाइट, सौ बाइट या आठ बाइट। तो कंप्यूटर विज्ञान में एक किलोबाइट का मान कितने के बराबर होता है बताएं। चलिए, कंप्यूटर विज्ञान में एक किलोबाइट होता है हमारा एक हज़ार चौबीस बाइट के बराबर। एक K B is equal to one zero two four byte. Okay, इसके अलावा एक हज़ार चौबीस बाइट मिलकर क्या बनाते हैं? एक किलोबाइट। और एक हज़ार चौबीस किलोबाइट मिलकर बनाते हैं एक मेगाबाइट, ठीक है। और एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट मिलकर बनाते हैं एक गीगाबाइट। और एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट मिलकर बनाते हैं एक हमारा टेराबाइट। ओके, तो सभी आप याद रखेंगे। इसमें जिनका आंसर ऑप्शन नंबर बी आया हुआ है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, बताएं। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है। ऑप्शन है आपके गोरान इवानेसेच्यू क्रोएशिया, मार्क फिलियो फिलिपोसिस स्विट्जरलैंड, मरात साफीन रूस या टॉड मार्टिन यूएसए। तो इनमें से किस खिलाड़ी का संबंध उस देश से नहीं है, बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मार्क फिलियो फिलियोसिस स्विट्जरलैंड। इनका संबंध फ्रेंड स्विट्जरलैंड से नहीं है, बल्कि ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्व टेनिस खिलाड़ी हैं। तो ये कौन है? ये टेनिस खिलाड़ी हैं कहाँ के? ऑस्ट्रेलिया के, ना कि स्विट्जरलैंड के। इस क्वेश्चन में जिनका आंसर ऑप्शन बी आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स आपका कि मनिका बत्रा का संबंध किस खेल से है? Manika Batra is related to which sport? Option है आपके टेबल टेनिस, शूटिंग, कुश्ती या बैडमिंटन। बताएं कि मनिका बत्रा का संबंध किस खेल से है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, टेबल टेनिस। तो मनिका बत्रा का संबंध किससे है? टेबल टेनिस से है। इसके अलावा सानिया मिर्जा, सेरेना विलियम्स, ठीक है, ये सभी टेनिस खिलाड़ी ही हैं। ओके, बैडमिंटन खिलाड़ी कौन कौन सी हैं? तो याद रखेंगे साइना नेहवाल, ठीक है, पीवी सिंधु, अश्विनी पोनप्पा, ये सभी बैडमिंटन से संबंध इनका है। ठीक है, कुश्ती से किनका संबंध है? जैसे फोगाट बहनें, साक्षी मलिक, ठीक है, ये भारत की महिला कुश्ती खिलाड़ी हैं। ओके, आ रहा समझ में? तो इसमें जिनका आंसर ऑप्शन नंबर ए आया हुआ है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए डियर फ्रेंड्स, देखते हैं फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? Which of the following is known as Manchester of Japan? Option हैं आपके कोबे, ओसाका, टोक्यो या हिरोशिमा। जापान का मैनचेस्टर किसको बोलते हैं? तो जापान का मैनचेस्टर कहते हैं ओसाका को। ठीक है, किसको बोलते हैं फ्रेंड्स? तो उस ओसाका को जापान का मैनचेस्टर कहते हैं। इसके अलावा जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो। जापान की राजधानी क्या है? आप सब लोग जानते हैं टोक्यो। जापान की मुद्रा का क्या नाम है? तो ये येन है। ओके, इसके अलावा भारत का मैनचेस्टर किसको बोलते हैं? अहमदाबाद को। गुजरात का अहमदाबाद है, इसको भारत का मैनचेस्टर कहते हैं। ओके, उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसको बोलते हैं? उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर किसको कहते हैं? तो ये कानपुर को कहते हैं। अगर आपसे पूछे कि दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसको बोलते हैं, तो ये तमिलनाडु के कोयम्बटूर को कहा जाता है।
आया समझ में? तो भाई देखिए, मेरा नाम शिवम है, मैं आपको इंट्रोडक्शन कई बार अपना दे चुका हूँ, ठीक है। और हम आपके सामने नए हैं, तो जितना बेस्ट हो सकता है आपके लिए हम क्लासेस लेके आएंगे, एक्सप्लेनेशन लेके आएंगे। आप लोग हमें भी अपने क्लास को, अपनी क्लास को सपोर्ट करें, ठीक है, हमें भी सपोर्ट करें। ओके, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। ये क्वेश्चन कई बार मैंने देखा है अलग अलग एग्जाम्स में। प्रश्न है, किसी मानक फ्लॉपी डिस्क में कितना डेटा भरा जा सकता है? How much data can be filled in standard floppy disk? तो पाँच सौ बारह K B, one point four four M B, twenty M B और वन जी बी। बताएं कि किसी मानक फ्लॉपी डिस्क में कितना डेटा स्टोर कर सकते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, one point four four M B. एक दशमलव चार चार एम बी डेटा हम किसी मानक फ्लॉपी डिस्क में स्टोर कर सकते हैं। इसके अलावा आपसे पूछेगा सी डी, सी डी का फुल फॉर्म क्या होता है? कॉम्पैक्ट डिस्क होता है, और ये भी एक स्टोरेज डिवाइस है। ओके, सी डी का आविष्कार किसने किया था? तो जेम्स टी रसेल, याद रखेंगे जेम्स टी रसेल ने सी डी का आविष्कार किया था। ओके, चलिए अगला प्रश्न है कि नेटवेयर एक कंप्यूटर नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसे विकसित, जिसे द्वारा विकसित किया गया है। नेटवेयर का विकास किसके द्वारा किया गया है? A T and T, Sun Microsystem, Novell या Atari. NetWare is a computer network operating system developed by. तो नेटवेयर को नोवेल द्वारा विकसित किया गया है। इस क्वेश्चन में जिनका आंसर ऑप्शन सी आया हुआ है, तो नेटवेयर को नोवेल कंपनी द्वारा विकसित किया गया है, ठीक है। इसके अलावा जो अटारी है, अटारी क्या है? तो यह एक वीडियो सॉफ्टवेयर गेम कंपनी है, कहाँ की? अमेरिका की, ठीक है। अटारी, ये ए एन टी ये वाला अटारी। अब बात करते हैं हम सन माइक्रो सिस्टम की। तो सन माइक्रो सिस्टम क्या है? तो यह भी अमेरिका द्वारा कंप्यूटर सॉफ्टवेयर जैसे जो प्रोग्रामिंग है, जैसे कि जावा प्रोग्रामिंग, ठीक है, नेटवर्क फाइल, इनका निर्माण करती है। कौन? सन माइक्रो सिस्टम। तो इसमें जिनका आंसर ऑप्शन सी आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए अगला क्वेश्चन आपका है फ्रेंड्स कि सोनार का पूरा नाम क्या है? What is the full form of sonar? Option है आपके sound neutralisation and ranging, sound navigating and reaching, sound navigation and ranging या साउंड न्यूट्रलाइजेशन एंड रीचिंग। तो सोनार का पूरा नाम क्या होता है बताएं। देखिए साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, ऑप्शन सी देख लीजिए अपना आंसर। तो साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग ये सोनार का पूरा नाम होता है। इसका पता किस लिए लग, किसमें करते हैं, यानी कि इसका प्रयोग किसमें किया जाता है सोनार का? तो समुद्र में डूबी हुई वस्तुओं का पता लगाने के लिए, ठीक है, ये जल में डूबी हुई वस्तुओं का पता लगाने के लिए सोनार का यूज़ करते हैं, ठीक है। और अगर आपसे पूछे कि सोनार प्रणाली में किन तरंगों का प्रयोग होता है, तो पराश्रव्य तरंगें होती हैं ये, ठीक है। पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग किसमें होता है? सोनार में। ओके, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, भारतीय सशस्त्र बलों ने ऑपरेशन मेघदूत का संचालन कहाँ पर किया था? Where did Indian armed force conduct operation Meghdoot? Operation Meghdoot option है आपके कारगिल, श्रीनगर, सियाचिन या अमृतसर। बताएं कि ऑपरेशन मेघदूत का संचालन कहाँ किया गया था। देखिए, जो ऑपरेशन मेघदूत है सियाचिन में चलाया गया था पाकिस्तान के विरुद्ध। कब? उन्नीस सौ चौरासी में। तो ऑपरेशन मेघदूत कब चलाया गया? उन्नीस सौ चौरासी में। कहाँ चलाया गया? सियाचिन में। किसके विरुद्ध? तो पाकिस्तान के विरुद्ध। ओके, ऑप्शन सी जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। एक क्वेश्चन आता है कि ऑपरेशन सफेद सागर, ठीक है, पूछता है एग्जाम में कि ऑपरेशन सफेद सागर का संबंध किससे है? तो इस ऑपरेशन सफेद सागर है इसका संबंध कारगिल से है, ये याद रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार के आठवें अध्यक्ष कौन हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, बताएं। Who is the eighth chairman of National Human Right Commission? तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के जो आठवें अध्यक्ष हैं, ठीक है, ये है कुमार मिश्रा। कौन है? Arun Kumar Mishra. Okay, option B is the right answer, Arun Kumar Mishra is the right answer. अगला प्रश्न है, पीवी सिंधु कौन है? Who is PV Sindhu? Very easy question, इनके बारे में कौन नहीं जानता है। ऑप्शन है आपके भारतीय फुटबॉल प्लेयर, भारतीय भरतनाट्यम नर्तकी, भारतीय बैडमिंटन चैंपियन या भारतीय क्रिकेटर। पीवी सिंधु कौन है बताएं। तो पीवी सिंधु भारतीय क्रिकेटर है, सॉरी भारतीय पीवी सिंधु भारतीय बैडमिंटन चैंपियन है। इसके अलावा भारतीय क्रिकेटर के कुछ नाम बता दें आपको। सबसे चर्चित नाम मिताली राज, स्मृति मंधाना, शेफाली वर्मा, ये सभी भारतीय क्रिकेटर हैं, ठीक है। भरतनाट्यम नर्तकी या भरतनाट्यम नृत्यांगना कौन कौन से हैं अपने भारत की प्रसिद्ध? ये है सोनल मानसिंह, यामिनी कृष्णमूर्ति, ठीक है, ये भारत नृत्य की नृत्यांगना है। इसके अलावा भारतीय फुटबॉलर प्लेयर कौन है महिलाओं में? तो ये सॉरी पुरुषों में, ठीक, तो ये अमरिंदर सिंह, सुनील छेत्री, ठीक है, संदेश झिंगन, ये सभी भारतीय फुटबॉलर हैं। ओके, एक क्वेश्चन आता है कि भारत जो बाईचुंग भूटिया का संबंध किससे है? तो भाई जो बाईचुंग भूटिया जी हैं ये पूर्व फुटबॉलर थे। ओके, ये चीज़ें हैं, आप इनको याद रखेंगे। देखते हैं अगला प्रश्न। चलिए तो फ्रेंड्स जो हमारी क्लास है इसमें आज हमारे इतने क्वेश्चंस हैं, तो आशा करेंगे जो क्लास है आप सबको काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड्स जिन भी लोगों ने क्लास को अपने लाइक और शेयर नहीं किया है, सब लोग अपने क्लास को लाइक करें और सब लोग अपने क्लास को शेयर भी करें, ठीक है। सब लोग क्लास को लाइक और शेयर करें। जो हमारा ऑफिशियल ऐप है, एप्लीकेशन है, तो उसको भी आप लोग अपने प्ले स्टोर से जाके डियर Guruji ऑफिशियल नाम की जो एप्लीकेशन है इसको इंस्टॉल करें। उस पर कुछ टेस्ट सीरीज़ भी प्रोवाइड की गई हैं, आप चाहें तो उनको भी यूज़ कर सकते हैं। ओके, चलिए तो फ्रेंड्स आज की जो हमारी क्लास है इसमें इतने ही क्वेश्चंस हैं। आशा करेंगे क्लास आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। जिन भी लोगों ने क्लास को लाइक और शेयर नहीं किया है, सब लोग क्लास को लाइक और शेयर कर दें। चलिए मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूं आपसे आपकी नेक्स्ट क्लास में। तो तब तक के लिए आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सेफ रहें, पढ़ाई करते रहें। Take care friends, bye bye.